Hello traders and welcome to the studio members. Infosys को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने एक स्टॉक शेयर किया था भारत फॉग का। भारत फॉग के अंदर आज के दिन हमें बाइंग करनी थी, लेकिन हमें पर्सनली किसी भी तरह का कोई कंफर्मेशन नहीं मिला। सो जिन्होंने भी बाई किया होगा पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने ये अपडेट कर दिया था कि कॉस्ट टू कॉस्ट हम इसके अंदर से एग्जिट हो जाएंगे, बिकॉज या तो ये आज साइडवेज हो जाने वाला है या फिर इसका ट्रेंड बाई से अभी सेल साइड में चला जाएगा। सो भारत फॉग का ट्रेड अपना सक्सेसफुल नहीं रहा, इस वजह से हम इन्फोसिस को भी देख रहे हैं, तो इन्फी को हमने ट्रेड किया। एंड एक लास्ट ट्रेड हमने जो किया था सो अडानी पोर्ट का अपोलो हॉस्पिटल का ट्रेड था। ओके, सो अपोलो हॉस्पिटल का ट्रेड के अंदर भी हमने करीब 100 या 100 उसका स्क्रीनशॉट हम यहाँ पर शेयर करने की कोशिश करेंगे। सो एक सौ पचास रुपये के आसपास का कुछ का प्रॉफिट बुक किया था। और आज का भी जो आप ट्रेड देखोगे, दो ट्रेड थे, भारत फॉग अच्छा मूवमेंट नहीं मिला एंड जिसको इन्फोसिस को हमने ट्रेड किया उसके अंदर भी कोई बड़ा मूवमेंट नहीं मिला। सो इन तीनों ट्रेड्स को डिस्कस करने के पीछे का रीज़न ये है कि अभी जो 3-4 दिन से मार्केट चल रही है पूरी तरह से साइड में मूवमेंट हो रहा है, कोई बड़ा मूव नहीं। अब इन्फी, इन्फी के अंदर देखिए, ये एक ब्लैक वाली कैंडल है, इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई के ऊपर देखिए मूवमेंट हुआ, यहाँ से हमने बाइंग इसके अंदर की थी, इससे पहले ही हालांकि कर लिया था। और एक जो सिस्टम हम आज के दिन आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, जो कि ऑलरेडी भी हम शेयर कर चुके हैं, पहले भी शेयर कर चुके हैं, इसके अंदर जैसे डेली टाइम फ्रेम पर हम चले जाएंगे, मेजोरिटी देखी जाती है वॉल्यूम्स के थ्रू कि वॉल्यूम्स में किस साइड की मेजोरिटी। जैसे फर्स्ट कैंडल है, ये हमारा आज की मेजर कैंडल थी, हमारी रेजिस्टेंस कैंडल थी। सो इस कैंडल को आगे चल करके हम एक्सप्लेन करेंगे। एंड यहाँ पर देखिए कुछ एक स्विंग्स है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। सो इन स्विंग्स की अपनी एक अलग इंपॉर्टेंस है, इन स्विंग्स को एंड वॉल्यूम्स के थ्रू किस तरह से हम लोग सपोर्ट इवन रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं इसको देखेंगे। सो यहाँ पर अपनी पोजीशन को ओपन करेंगे फटाक से, आज का प्रॉफिट वगैरह जो है देख सकते हैं, 6480 रुपये का प्रॉफिट है, क्योंकि पूरी मार्केट साइडवे है, वन इस टू टू के आसपास का समथिंग का कुछ अपना प्रॉफिट रहा है। सो ऑर्डर बुक में देख लेंगे, जो क्वांटिटीज़ अपनी लगी थी करीब 800 क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। हालांकि टारगेट्स और अपसाइड की तरफ के थे, अच्छा एक रिस्क एंड रिवॉर्ड मिलता है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो 800 क्वांटिटी के साथ हमने 6000 का प्रॉफिट, पर्सनली हम जिस रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो में काम करते हैं वो नहीं मिला आज के दिन। एंट्रीज 1269.45 पर अपनी एंट्री थी, सो उसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड स्टॉप लॉस 1265.70 पर स्टॉप लॉसेस थे एंड टारगेट्स अपसाइड की तरफ के। सो एक ये भी नहीं कहेंगे कि बहुत हार्ड ट्रेड था या टफ ट्रेड था, नहीं, इजी ट्रेड था, बट मूवमेंट नहीं, मूवमेंट नहीं मिल पाने की वजह से जो प्रॉफिट है आपके सामने सिक्स करीब साढ़े छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट है। सो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आज के ट्रेड को जिस तरह से हमने एग्जीक्यूट किया है उसको जो हम शेयर करेंगे उसको देखिएगा। पहले भी हमने आपको एक सिस्टम बताया था ट्रेड करने के लिए फॉलिंग लोज या फिर डिक्रीजिंग लोज, उसका एक एडवांस वर्जन है ये वाला, जिसको कि लास्ट वीडियो में भी हमने आप लोगों के साथ शेयर किया है। सो इसको बहुत कंसंट्रेट होकर के इत्मीनान से समझने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड पब्लिक TELEGRAM CHANNEL का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, आप चाहो तो लिंक, लिंक के थ्रू TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। So let's get into the video. Thanks.
इन्फोसिस को समझते हैं। सबसे पहला तो हम लोग शुरुआत करेंगे इसके डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग से, किस टेक्निक के थ्रू, क्योंकि जो वॉल्यूम्स के थ्रू हम अगर बोल रहे हैं प्राइस को मार्क करने के लिए, तो वॉल्यूम्स के थ्रू कैसे मार्क कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी टेक्निक है, इसको थोड़ा सही से समझिएगा। एक याद होगा आपको, हम लोग फॉलिंग पैटर्न्स का यूज़ करते हैं। सेकेंड लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया, सॉरी लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया है, इसमें Falling Rose पैटर्न से एक स्टेप आगे, डिक्रीजिंग रोज से एक स्टेप आगे हमने एक टेक्निक बताई है। जैसे कि एक, दो, तीन, ये तीन कैंडल्स फॉर्म होती हैं। तीनों में कॉमन चीज़ क्या होती है कि सेम कलर की कैंडल होती है और वॉल्यूम्स एक दूसरे से कम होती है और ये तीन कैंडल्स बनती हैं। अगले दिन क्या होता है कि यहाँ पर हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं बाइंग करेंगे, क्योंकि अगर पिछले तीन दिन से मार्केट लगातार गिर रही है तो फोर्थ डे में इसके अंदर एक बाइंग एक्सपेक्टेड होती है। ओके, अब अगर बाइंग नहीं आई, अगर बाइंग नहीं आई तो क्या हुआ, हमारा फॉलिंग पैटर्न फेल हो गया, क्योंकि इसके अंदर ग्रीन कैंडल नहीं बनी, ब्लैक कैंडल बन गई। अब हमें ये तो मालूम है कि Falling Rose पैटर्न के अकॉर्डिंग फोर्थ डे हमें बाइंग करनी है, लेकिन मैक्सिमम टाइम चांस तो ये रहता है कि यहाँ पर बाइंग हो जानी चाहिए। लेकिन अगर बाइंग नहीं हुआ, ब्लैक कैंडल बन गई, यानी कि प्राइस वापस से सेल ही हो रहा है, तो फोर्थ डे फिर इसके अंदर अगर सेलिंग होनी है तो थर्ड डे से ज़्यादा की सेलिंग हो, मतलब कि थर्ड डे से ज़्यादा की वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो, तो ये एक पैटर्न बन जाता है। अब इसमें क्या होता है कि फिफ्थ डे भी हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ सेलिंग करते हैं। अगर आप लोग वीडियो देखोगे लास्ट वाला तो आपको उसमें समझ में आएगा। मेजोरिटी के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर बाइंग हो रही है पिछले चार दिन से, लेकिन बाइंग के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो कुछ इसी तरह के होने चाहिए, वॉल्यूम्स एक दूसरे से कम और फोर्थ डे थर्ड डे से ज़्यादा की वॉल्यूम। तो फिफ्थ डे हम लोग यहाँ पर सिर्फ उन्हीं कैंडल्स को देखेंगे जिन कैंडल्स की फॉर्मेशंस मार्केट पिछले चार दिन से फॉर्म कर रही है। क्लियर। अब इसमें होता क्या है, इंट्राडे के अकॉर्डिंग तो हमें इस तरह के लेवल्स मिल जाते हैं, कंडीशंस किस तरह की होती हैं कि अगर बाइंग करनी है फिर सेलिंग करनी है हमें पता चल जाता है। लेकिन इन्हीं वॉल्यूम्स के थ्रू हम लोग अब लेवल्स कैसे मार्क करते हैं, हम लोग क्या करते हैं कि जो हाईएस्ट हाई होता है, फिफ्थ कैंडल से मतलब नहीं है, सिर्फ हम लोग लास्ट फोर्थ कैंडल देखते हैं लास्ट तक। तो इन चारों कैंडल्स में से जिस भी कैंडल का हाईएस्ट हाई होगा हम वो मार्क करते हैं, जिस भी कैंडल का लोएस्ट लो होता है हम वो मार्क कर लेते हैं। समझ रहे हैं ना? फिफ्थ कैंडल को छोड़ दीजिए, इग्नोर कीजिए, और ये जो चार कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, इन चार कैंडल्स ने मिल करके जो लो और जो हाई बनाया है वो हमारे ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह बनती है। अब यहाँ से देखिए, इन्फोसिस है, इन्फोसिस देखिए कर क्या रहा है, पिछले तीन दिन से यहाँ पर एक दो तीन ये लगातार गिरा, फोर्थ डे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और फिफ्थ डे भी अब हम लोग सेलिंग ही कर देंगे, कुछ नहीं करना है, सिर्फ सेलिंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए सेलिंग हुई। अच्छा, ये जो पाँच दिन के कॉन्सेप्ट्स अपने बने, पाँच दिन के जो पैटर्न्स फॉर्म हो गए, इन पैटर्न्स के अकॉर्डिंग हमें एक हाई और एक लो एक्सपेक्ट हो जाता है जो हम मार्क कर सकते हैं। अब प्राइस पर अभी देखिए हम नहीं गए, लेकिन हमें ये मालूम है कि इन चारों कैंडल्स ने जो भी लो लगाया है वो मेरा सपोर्ट होगा और जो हाई लगा दिया है वो रेजिस्टेंस बन जाता है। कोई भी चार्ट आप उठा करके देख लो, कोई भी चार्ट, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट चलेगा, बट मैक्सिमम टाइम आप देखोगे कि ये पैटर्न्स आपके बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देते हैं। जैसे कि आज के ही केस में देखिएगा, हम कुछ भी हमें नहीं करना है, हमें सिर्फ ये मालूम है कि एक दो तीन चार ये फोर्थ कैंडल है। अब इन चारों में से जिस भी कैंडल का लोवेस्ट लो होगा हम मार्क कर लेंगे और जो हाईएस्ट हाई होगा वो हम मार्क कर लेंगे, बाकी अब छोड़ दो, हमें प्राइस को इतना ज़्यादा बर्डन से नहीं दे। यानी कि ये है देखिए एक दो तीन चार, यहाँ पर हमें एक रेजिस्टेंस मिल गया और एक ये हमको सपोर्ट मिल गया। अब देखिए अगले दिन, अगले दिन से फिर मार्केट उसके नीचे गई नहीं है, यहीं से इसने सपोर्ट्स ले लिए। ये जो सेकंड लाइन आप देख रहे हो जो हमने यहाँ पर पुट की है, ये जस्ट फॉर थोड़ा सा बफर के लिए हम रख देते हैं। यहाँ पर देखिए इसने एक सपोर्ट फॉर्म कर दिया। मेजर लाइन कौन सी है, कंफ्यूज मत हो जाइएगा, जो हमारी चौथी कैंडल है, एक दो तीन चार, हाँ जो लोवेस्ट लो है उसको हमने मार्क कर लिया। अब ये जो सेकंड लाइन आप देख रहे हो इसको जस्ट फॉर बफर हमने यहाँ पर रख दिया है, लेकिन मेजर लाइन जो है वो twelve thousand twelve hundred twenty rupees ही है। ओके, तो अब ये बन गया सपोर्ट और अप साइड में बन गया रेजिस्टेंस। इन्फोसिस को हमने कब ट्रेड किया, कब ट्रेड किया से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कब ट्रेड नहीं किया। हमने यहाँ से ट्रेड नहीं कर दिया, यहाँ से नहीं किया, यहाँ से नहीं किया, हमने इसको यहाँ से ट्रेड किया। इसको हम लगातार वॉच कर रहे हैं कि प्राइस का ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, अगर ये यहाँ पर आया तो फिर हम इसको ट्रेड कर देंगे। अब प्राइस ने देखिए डाउन साइड के मूवमेंट्स दिखा है, यहाँ पर सपोर्ट लिए गए। ट्रेड किस तरह से होता है, अब ये एक रेंज बन जाती है। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ब्रेक आउटसाइड भी ट्रेड करते हैं, ब्रेक डाउन भी ट्रेड करते हैं और ब्रेक इनसाइड भी ट्रेड करते हैं। सभी टेक्निक्स अलग अलग होती हैं कि हम लोग ट्रेड कैसे ले रहे हैं और ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किस तरह से कर रहे हैं। अभी जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं सिर्फ एक लेवल ड्राइंग, किस तरह से हम लोग लेवल ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें कई सारी चीज़ें जैसे ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन भी आएगा, स्टॉक सिलेक्शन भी आएगा, एंट्रीज के पैटर्न्स भी आएंगे आपके, स्टॉप लॉसेस किस तरह से लगाने ये भी आएगा। मतलब पूरा एक ग्रुप ऑफ स्टडी आप बोल सकते हो कि एक साथ अप्लाई होता है। हमारा रिस्क भी मैनेज हो रहा है, हमारा मनी मैनेजमेंट भी हो रहा है। अब ये नहीं है कि यहाँ पर देखिए जैसे हमने यहाँ पर हमने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया है आठ सौ क्वान्टिटीज़ हैं, तीन रुपये तीन रुपये कुछ पैसे का शायद स्टॉप लॉस आया है, तो करीब तीन हज़ार रुपये का मेरा स्टॉप लॉस आया है। सब कुछ फिक्स्ड है, तीन रुपये सत्तर पैसे का कुछ का इसके आसपास का मेरा स्टॉप लॉस आया था, थ्री थाउजेंड का रिस्क था। रिस्क भी मैनेज हो रहा है, मनी मैनेजमेंट भी हो रहा है, टेक्निकल एनालिसिस भी चल रही है, हायर टाइम फ्रेम पर रीडिंग भी चल रही है, लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर भी रीडिंग चल रही है, एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट, इतना सब कुछ करने के बाद में कोई एक ट्रेड एग्जीक्यूट होता है। ऐसा नहीं कि बस मन हुआ कर दिया, ग्रीन कैंडल देख रही है बाई कर ले रहे हैं दो चार पाँच पॉइंट के लिए और सेल रेड कैंडल फॉर्म हो रही है तो फिर हमने शॉर्ट कर दिया दो चार पाँच पॉइंट के लिए। तो इस तरह से फिर तो आप करते रहो, लेकिन प्रोफेशनली अगर काम करना है तो इस तरह से आपको पॉइंट टू पॉइंट प्राइस को एनालाइज करना पड़ेगा, कैंडल से कैंडल को मर्ज करना पड़ेगा। इतना सारा काम करने के बाद में कहीं आप एक छोटा सा ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो।
सुना होगा आपने अक्सर कि प्रोफेशनल्स को अपने सिस्टम पर हो सकता है कि ट्रेड ही ना मिले, वो बेचारा तीन तीन चार चार दिन पाँच पाँच दिन पूरे पूरे वीक हो जा, हो जाता है कि वो ट्रेड नहीं करता, सिस्टम पर नहीं मिला उसको, ट्रेड नहीं मिला, नहीं करेगा। हम खुद हम रोज़ ट्रेड जब नहीं मिलता है ट्रेड तो हम नहीं करते, ज़बरदस्ती जाकर के किसी भी स्टॉक को थोड़ी ना कर देंगे, वरना ऐसे तो कोई भी स्टॉक एक रोज़ पांच स्टॉक टॉप गेनर बनते, रोज़ पांच टॉप लूजर बनते। हम ट्रेड नहीं कर रहे हैं इसका मतलब ये थोड़ी नहीं कि मार्केट नहीं चली, मार्केट तो चल रही है, लेकिन जिस दिन हमारा सेटअप नहीं बना उस दिन हो सकता है हमारे अपोनेंट का सेटअप बना, वो ट्रेड कर ले जाएगा, हम नहीं कर पाएंगे। Moral of the story, rose rose trade नहीं करना। दूसरी चीज़, अपने सेटअप का वेट करना और सेटअप के अकॉर्डिंग ही ट्रेड करना। हाँ, खेल खिलवाड़ के लिए आया तो खेलो, मज़े करो, जब तक अकाउंट में पैसा है विड्रॉल मारो, जो भी करना करो, घर जाओ। प्रोफेशनली अगर काम करना है तो एक सिस्टम पर आना पड़ेगा, एक सिस्टम पर उतरना पड़ेगा, इसके अलावा कुछ नहीं। डिसिप्लिन से बड़ा कोई रूल नहीं है, मार्केट में डिसिप्लिन होकर के चलना पड़ेगा। और ये जो बीच बीच में हम जो अब बातें आपको बोल देते हैं ना, एक्चुअली यही बड़ी चीज़ें हैं। ये टेक्निक वगैरह क्या हो सकता है, इन टेक इन इन टेक्निक से ज़्यादा ज़रूरी ये बातें हैं जो हम बोल रहे हैं, क्योंकि लाइव मार्केट में यही एक्सपीरियंस है जो हम फील करते हैं। ओवरऑल फिलहाल आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर इन चार कैंडल्स का हमने लो मार्क कर लिया और ये हाई हो गया। अब ट्रेड करने की जगह हमको मिली ये वाली। I hope कि समझ में आएगा, बहुत छोटी सी टेक्निक है, बहुत छोटी टेक्निक है, इसका यूज़ करो। सिर्फ वॉल्यूम के थ्रू, वॉल्यूम के थ्रू हम लोगों ने यहाँ पर लेवल मार्क कर लिया, सिर्फ वॉल्यूम के थ्रू। अब आ जाते हैं फाइव मिनट्स पर। अच्छा, फाइव मिनट पर जाने से पहले एक चीज़ हमने आपको बताई थी काफ़ी दिन पहले, करीब सात या आठ महीने पहले बताया था हमने कि प्राइस अगर मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है, उसको रिमूव करते हैं, एक मूवमेंट है जो कि हमारा अप साइड की तरफ हो रहा है। अब डे की जो सबसे पहली अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल होती है, ये भी टेक्निक्स है, डे की सबसे पहली अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल, इसका कितना बड़ा रोल प्ले होता है। तो ना तुम इसका साइंस आपको बता रहे हैं, ना इसके बारे में बहुत डीप एनालिसिस नहीं कर सकते, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो एक ही ब्लैक कलर की, अब ऐसे प्राइस अगर नीचे की दिशा में आपका गिर रहा है और अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल आप देख रहे हो कि बन रही, और ये मॉर्निंग की होनी चाहिए, कुछ परसेंटेज वाइज भी आप ले सकते हो या कुछ इनके मूवमेंट्स के ऊपर भी डिपेंड करते हैं। देखना है कि कैंडल आपको किस तरह के सिम्टम दिखाती है। प्राइस अगर यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ का मूवमेंट किस तरह का मिल रहा है, इस चीज़ को ऑब्जर्व करने की कोशिश। ये कैंडल होती है बहुत अच्छा एक, एक, एक सिम्टम बनाती है। ओवरऑल कह सकते हैं कि कभी कभी तो यहाँ से ट्रेंड आइडेंटिफाई हो जाता है इस एक कैंडल से। और एक 945 की कैंडल तो हमने आपको बता ही रखी है, तो उसको भी देखो, है ना। तो आज की ये वाली जो कैंडल ना, सबसे पहली अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल, उसको मार्क करो और देखो कि वहाँ से रिजल्ट्स क्या निकलते हैं। लेकिन ये होती बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं हम लोग चार्ट के ऊपर। अच्छा, हर बार आप देखोगे कि हर बार ये चीज़ काम नहीं करेगी। अगर इन कैंडल्स का आपको यूज़ करना है तो कुछ फैक्टर्स आपको इंक्लूड करने पड़ेंगे, जैसे रीडिंग भी इंक्लूड करनी पड़ेगी, जो भी आपके फैक्टर्स हैं, जैसे कि आपका एक प्री डिफाइंड एरिया होना चाहिए, उस प्री डिफाइंड एरिया के पास में बन रही है, हम इसको ले लेंगे। ऐसा नहीं कि किसी भी उसमें जा कर के हम लोग काम करने लगेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए कुछ नहीं मिलेगा, शुरुआत में ग्रीन बन गई, फिर रेड ना, रेड से अगर शुरुआत हो रही है दो तीन कैंडल्स के बाद में जो ग्रीन बनेगी वहाँ पर काम होगा। यहाँ पर क्या हुआ देखिए, रेड कैंडल्स फॉर्म हो गए और रेड के बाद में ये सबसे पहली ग्रीन कैंडल बन रही है। यहाँ से पूरा का पूरा देखिए ट्रेंड चेंज हो गया मार्केट का, फिर प्राइस फिर नीचे आया नहीं है। इसको भी प्रैक्टिस करिए, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आप प्रैक्टिस करने आओ तो बहुत सारी चीज़ें हैं प्रैक्टिस करने के लिए। अब यहाँ पर देखिए ये ब्लैक वाली कैंडल है, ये ग्रीन वाली कैंडल आपको समझ में आ रहा है ना कैसे हमने मार्क की, जो हाईएस्ट हाई था उन चारों कैंडल्स का उसको हमने मार्क कर लिया। ओके, यहाँ से हमको मिल गया रेजिस्टेंस अपनी मास्टर कैंडल के थ्रू, और दूसरा हमने अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल को मार्क कर लिया कि प्राइस अप में जा रहा है और सबसे पहली ऐसी कैंडल है जिसमें सेलर्स आए हैं। अच्छा, सेलर्स के आने की जो स्पीड है वो कम है क्योंकि वॉल्यूम्स बढ़ नहीं रहे हैं, वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं। प्राइस यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर रहा है और वॉल्यूम्स कम है, वॉल्यूम्स नहीं है, और इस जगह पर एक रिजेक्शन हो गया, मतलब रेजिस्टेंस बन गए। और वापस से देखिए जब प्राइस ने अप साइड के मूवमेंट्स करने शुरू हुए तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। कुल मिलाकर के एक हायर टाइम फ्रेम का हमारा रेजिस्टेंस बन गया और एक लोअर टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस, लोअर टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस हमारी डे की सबसे पहली नेगेटिव कैंडल, अपोजिट डायरेक्शन की कैंडल, इसने भी एक रेजिस्टेंस बना दिया और ये हमारी डे टाइम फ्रेम की कैंडल है। अब देखिए इन दोनों, इन दोनों लेवल्स के पास से मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है, किस तरह से रिएक्शंस हो रहे हैं। प्राइस अप में है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। अब देखिए क्या हो रहा है कि फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ जा रहा है और वॉल्यूम्स भी इसके नीचे की दिशा में गिर रहे हैं। और अगेन देखिए फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया और वॉल्यूम्स अपसाइड की। वॉल्यूम बहुत कुछ शो कर देती है, बहुत कुछ शो करती है। क्या ज़रूरत थी कि प्राइस अपने इस रेजिस्टेंस को वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर रही है। और दूसरा सस्टेनेबल वॉल्यूम्स आ रही हैं, जहाँ पर प्राइस का जो मूवमेंट है वो टर्न हो रहा है, इसलिए वॉल्यूम्स क्या होती है ना, ड्राई होती हैं और ड्राई होने के बाद में फिर से अपसाइड की तरफ बढ़ती हैं। इतनी सारी चीज़ें देख लेने के बाद में अब हमने जो यहाँ पर अपनी एंट्री ली है, इन दोनों रेंजेस के बीच में अपनी एंट्री ले ली, ना तो यहाँ पर ना ही अपसाइड की तरफ। जैसे ही प्राइस ने एक ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ दिखाया, हमने इस जगह पर अपनी एंट्री ले ली। तो 1269 के आसपास अपनी एंट्री थी। स्टॉप लॉस जो हमने लगाया था अपनी इस कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस रख दिया था। यहाँ पर टारगेट जो हम इसके अंदर लेकर के चल रहे थे 1280 और 1290 के हमारे टारगेट। इसके बाद में फिर 1290, जो मेजर टारगेट था वो 1290 का था कि यहाँ तक प्राइस का अगर मूवमेंट होगा तो अच्छा एक, एक अच्छा प्रॉफिट हम लोग कैच कर पाएंगे, लेकिन नहीं हुआ, मार्केट को मंजूर नहीं था, प्राइस पूरी तरह से साइड भी हो गया। वरना जो मेजर हमारा जो टारगेट था वो ये वाला था, ये तो हमें प्राइस को रिवाइज करके यहाँ पर अपने टारगेट्स बुक किए थे। ये ओवरऑल अपना सेटअप था आज का। एक बार फिर से हम लोग चलते हैं daily time frame. Daily time frame पर देखिए इन्फोसिस ने किया क्या है, ये समझ में आया ना, जिस तरह से एंट्री और स्टॉप लॉसेस वगैरह हमने बताया कि प्राइस ने अपने दो दो रेजिस्टेंस को अपसाइड की तरफ ब्रेक किया था विद वॉल्यूम, और जिस कैंडल में ब्रेक किया तो उसके नीचे ही हमने अपने स्टॉप लॉसेस रख दिए, क्योंकि वो हमारी मेजर कैंडल थी, वो स्विंग था, वही हमारा सपोर्ट एरिया था। क्योंकि अगर प्राइस हमारे उस सपोर्ट के नीचे गया तो फिर ये चला गया, फिर ये नीचे चला गया, फिर मतलब नहीं बनता, आप कहीं वैसे लगा तो वो हो सकता है वो, वो चला ही जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, इसको पढ़िए, प्राइस को रीड करिए, ये एक रेजिस्टेंस है। अब प्राइस हमारा नीचे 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 की दिशा में गिरता चला आ रहा है।
यहाँ पर इसका एक सपोर्ट बन गया, ठीक है, आप इसको ले लो या ये वाली कैंडल, ये आपका एक सपोर्ट बन गया। अब रीड करिए इसको, प्राइस ने एक रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट लगा देने के बाद में मूवमेंट्स कैसे दिखाएं, किस तरह के मूवमेंट्स दिखाएं। एक तो गैप डाउन हुआ वो तो अलग बात है, लेकिन प्राइस ने एक सपोर्ट बना देने के बाद में मूवमेंट्स कैसे दिखाएं। देखिए यहाँ पर प्राइस गिरा और एक सपोर्ट बना देने के बाद में वॉल्यूम्स कॉन्टिन्यूसली गिरने लग गए। और फिर से देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ब्रेकआउट शो हुए ना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, वॉल्यूम ऑफ प्राइस, मतलब प्राइस ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे दिया और वॉल्यूम्स ने ब्रेकआउट दे दिया। अगेन देखिए वॉल्यूम आई और प्राइस में क्या हुआ, देखने में आपको ये रेड कैंडल दिख रही होगी बट ये पॉजिटिव कैंडल है। किस तरह से, कैसे पॉजिटिव कैंडल है, क्योंकि पिछले दिन की क्लोजिंग से अप साइड में नेक्स्ट डे की क्लोजिंग है, यानी कि प्राइस ने ओवरऑल देखोगे तो उसने स्टॉक की वैल्यू इंक्रीज की है, तो ये एक पॉजिटिव कैंडल हुई। तो पिछले दिन भी प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग और उसके ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल को भी हम देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग और वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही हैं, तो प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है और वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं। और फिर से यहाँ पर देखिए अगले दिन क्या हुआ, जैसे प्राइस ने हमारा रेजिस्टेंस ब्रेक किया हमें मौका मिल गया। अब ऐसा ही नहीं है कि नेकेडली हम कहीं पर भी मार दें, यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें, कहीं से भी कर दें, हमने पहले तो नहीं ट्रेड कर दिया। एक स्नाइपर की तरह just wait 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 करो और फिर ट्रेड। जो, जो भी प्रॉफिट वगैरह छः हज़ार या भले ही कम है, प्रॉफिट कम है, तो उसके अपने अलग फैक्टर्स हैं, उस, उसका रीज़न अलग है। मार्केट साइडवे है, आप चाहे जितनी अच्छी रीडिंग कर लो, चाहे जिस, जितनी अच्छी जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, मार्केट ही साइडवे तो फिर तो उस, जब हिलना ही नहीं स्टॉक तो फिर मूवमेंट क्या दिखाएगा, वो तो अलग बात हो। जो एनालिसिस रही है अपनी, जो रीडिंग रही है, क्या वो सही रही है, क्या हम सेटिस्फाई हैं अपने ट्रेड से? तो यस, हम सेटिस्फाई हैं। जो अपनी रीडिंग थी वो सही थी, जो हमारे डायरेक्शन में तय किया था पूरे दिन मार्केट में, वो डायरेक्शन काम किया है। फॉलोइंग रोज पैटर्न्स के अकॉर्डिंग तो न जाने कितने ट्रेड हमने आप लोगों को कर करके दिखाए, रोज़ के रोज़ हमने ट्रेड करके दिखाए। उसको प्रैक्टिस मिलाओ, एक सिस्टम बनाओ, फोकस्ड होकर के लग जाओ। ओके, चलिए, so thanks, good bye. And last में फिर से कहेंगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, so thanks and we will meet again.